नमस्कार दोस्तों, AR VRAT KATHA में आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। इन दिनों शारदीय नवरात्रि का पावन पर्व चल रहा है। नवरात्रि के चौथे दिन maa kushmanda की पूजा अर्चना आराधना की जाती है। अपनी मंद हल्की सी हंसी द्वारा अंड अर्थात ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण इन्हें कुष्मांडा देवी के रूप में पूजा जाता है। संस्कृत भाषा में कुष्मांडा को कुमड़ कहते हैं। बलियों में कुमड़े की बलि इन्हें सर्वाधिक प्रिय है। इस कारण से भी maa kushmanda कहलाती हैं। आइए देखते हैं कुष्मांडा देवी की पूजन विधि क्या है। नवरात्रि में इस दिन भी रोज की भांति सबसे पहले कलश की पूजा कर mata kushmanda को नमन करें। इस दिन पूजा में बैठने के लिए हरे रंग के आसन का प्रयोग करना सबसे बेहतर होता है। देवी को लाल वस्त्र, लाल पुष्प, लाल चूड़ी भी अर्पित करना चाहिए। maa kushmanda को इस निवेदन के साथ जल पुष्प अर्पित करें कि उनके आशीर्वाद से आपका और आपके स्वजनों का स्वास्थ्य अच्छा रहे। अगर आपके घर में कोई लंबे समय से बीमार है तो इस दिन माँ से खास निवेदन करके उनके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करनी चाहिए। देवी को पूरे मन से फूल, धूप, गंध भोग चढ़ाएं। maa kushmanda को विविध प्रकार के फलों का भोग अपनी क्षमता अनुसार लगाएं। पूजा के बाद अपने से बड़ों को प्रणाम कर प्रसाद वितरित करें। देवी कुष्मांडा योग ध्यान की देवी भी हैं। देवी का यह स्वरूप अन्नपूर्णा का भी है। उदराग्नि को शांत करती है, इसलिए देवी का मानसिक जाप करें। देवी कवच को 5 बार पढ़ना चाहिए। माँ का एक सरल मंत्र है, ओम कुष्मांडाय नमः। माँ का एक उपासना मंत्र भी है, कुष्मांडाय एंग हिंग देव्य नमः। Mata kushmanda के दिव्य रूप को मालपुए का भोग लगाकर किसी भी दुर्गा मंदिर में ब्राह्मणों को इस प्रकार प्रसाद देना चाहिए। इससे माता की कृपा स्वरूप उनके भक्तों को ज्ञान की प्राप्ति होती है, बुद्धि और कौशल का विकास होता है और इस अपूर्व दान से हर प्रकार का विघ्न दूर हो जाता है। maa kushmanda आदिशक्ति का चौथा रूप है। इन्हें सूर्य के समान ही तेज माना जाता है। इस दिन माँ के इस रूप की विशेष पूजा का बड़ा महत्व है। माना जाता है कि देवी के हाथ में जो अमृत कलश होता है उससे वह अपने भक्तों को दीर्घायु और उत्तम स्वास्थ्य प्रदान करती हैं। maa kushmanda के बारे में यह भी मान्यता है कि वह सिंह की सवारी करती हैं, जो धर्म का प्रतीक है। पूरे विधि विधान से पूजा करने के बाद कुष्मांडा माता के मंत्रों का जाप किया जाए तो वह बेहद प्रसन्न होती हैं और भक्तों को मनोवांछित फल प्रदान करती हैं।
माँ के स्वरूप की व्याख्या इस प्रकार की गई है। माँ की अष्टभुजाएं हैं जो जीवन में कर्म करने का संदेश देती हैं। उनकी मुस्कान हमें यह बताती है कि हमें हर परिस्थिति का हंसकर ही सामना करना चाहिए। माँ की हंसी और ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण ही इन्हें कुष्मांडा देवी कहा जाता है। maa kushmanda की उपासना से भक्तों के समस्त रोग शोक मिट जाते हैं। इनकी भक्ति से आयु, यश, बल और आरोग्य की वृद्धि होती है। maa kushmanda अत्यल्प सेवा और भक्ति से प्रसन्न होने वाली हैं। यदि मनुष्य सच्चे हृदय से इनका शरणागत बन जाए तो फिर उसे अत्यंत सुगमता से परम पद की प्राप्ति हो सकती है। maa kushmanda से संबंधित कुछ पौराणिक पारंपरिक पावन कथा है जो कि इस प्रकार है। चूँकि नवरात्रि में चौथे दिन देवी कुष्मांडा के रूप में इनको पूजा जाता है, जब सृष्टि नहीं थी, चारों तरफ अंधकार ही अंधकार था, तब इसी देवी ने अपने ईषत् हास्य से ब्रह्मांड की रचना की थी। इसीलिए इसे सृष्टि की आदि स्वरूपा या आदि शक्ति कहा गया है। इस देवी की आठ भुजाएं हैं, इसलिए इन्हें अष्टभुजा कहा जाता है। इनके सात हाथों में क्रमशः कमंडल, धनुष, बाण, कमल पुष्प, अमृत कलश, चक्र और गदा है। आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जपमाला है। इस देवी माँ का वाहन सिंह है और इन्हें जो सबसे प्रिय बलि है वो कुम्हड़े की बलि है। संस्कृत में कुम्हड़े को ही कुष्मांडा कहते हैं, इसीलिए इस देवी को कुष्मांडा देवी के नाम से सुशोभित किया जाता है। इस देवी का वास सूर्यमंडल के भीतर लोक में है। सूर्यलोक में रहने की शक्ति क्षमता केवल इन्हीं में है, इसीलिए इनके शरीर की कांति और प्रभा सूर्य की भांति ही दैदीप्यमान है। इनके ही तेज से दसों दिशाएं आलोकित हैं। ब्रह्मांड की सभी वस्तुओं और प्राणियों में ही इनका तेज व्याप्त है। विधि विधान से पूजा करने पर भक्त को कम समय में ही कृपा का सूक्ष्म भाव अनुभव होने लगता है। ये देवी अतिथियों, व्याधियों से मुक्त करती हैं और उसे सुख समृद्धि और उन्नति प्रदान करती हैं। अंततः इस देवी की उपासना में भक्तों को सदैव तत्पर रहना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की प्रस्तुति maa kushmanda से संबंधित पूजा विधि और उनके स्वरूप तथा उनकी पौराणिक पारंपरिक कथा के बारे में। आपको ये सब जानकारी कैसी लगी, कृपया अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। साथ ही साथ अगर आपको आज की प्रस्तुति पसंद आई हो तो इसे अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और कृपया हमारे इस चैनल को भी एक बार सब्सक्राइब करें। जय maa kushmanda की, जय माता दी। धन्यवाद।